हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल shravan lecturer में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग अनुवांशिकता एवं जैव विकास पाठ से सात अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं। सात अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना, ये सारे प्रश्न आपके board exam के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और इन जो आपके सात अति महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे आप लोग समझने की डीपली प्रयत्न करना और एक बार में ना समझ में आए दूसरी बार देखिए, ठीक है। तो दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आप लोगों को board exam से संबंधित सभी जानकारियाँ मिलते रहेंगे। तो दोस्तों, प्रश्न नंबर फर्स्ट हमारा क्या कहता है, अनुवांशिकता की खोज करने वाले वैज्ञानिक का पूरा नाम बताइए। जो अनुवांशिकता का खोज किया था, मैंने पढ़ा भी दिया है, अनुवांशिकता की खोज करने वाले वैज्ञानिक का पू-, पूरा नाम बताइए, ठीक है, आधा नहीं पूरा नाम, किसका, वैज्ञानिक का। फिर दूसरे टाइप से अनुवांशिकता के जनक का नाम बताइए, जो अनुवांशिकता के जनक हैं, ठीक है, और अनुवांशिकता के जन्मदाता कौन थे, ये सब क्वेश्चन देखिए कई बार आ चुका है, ठीक है। तो आप लोग जानते भी होंगे, अगर नहीं जानते हो तो आइए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इनका पूरा नाम है, आप लोग शॉर्ट में कहते होंगे मेंडल, लेकिन इनका पूरा नाम है ग्रेगर जॉन मेंडल। ये देखिए, ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। तो इतना याद कर लेना, अनुवांशिकता की खोज करने वाले ग्रेगर जॉन मेंडल हैं, जन्मदाता भी ग्रेगर जॉन मेंडल हैं और जनक भी ग्रेगर जॉन मेंडल ही हैं। तो कई बार क्वेश्चन को कई टाइप से पूछा जाता है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखें, दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, समझ में आया पहला। दूसरा आप लोग देखिए, मेंडल ने अनुवांशिकता का प्रयोग किस पौधे पर किया था? जो मेंडल जी थे उन्होंने अनुवांशिकता का प्रयोग किस पौधे पर किया था, ठीक है, उनका वैज्ञानिक नाम लिखिए, जिस पौधे पर किया था उनका वैज्ञानिक नाम लिखा लिखिए। ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है, 2018 में पूछा गया है। तो उनका जो पौधा था वो था मटर का पौधा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं पी। इसका जो आपका मटर का पौधा था उसी पर मेंडल ने अपना जो प्रयोग किया था, ठीक है, सात विपर्यासी लक्षण, ठीक है। और उनका जो वैज्ञानिक नाम है वो है पाइसम सटाइवम, जिसे इंग्लिश में भी यही कहते हैं पाइसम सटाइवम, ठीक है। एंड ये इसका वैज्ञानिक नाम हो गया। क्या है? पाइसम सटाइवम। और किस पौधे पर किया था? मटर के पौधे पर, याद हो गया, ठीक है। आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। देखिए इसमें तो पांचवा है लेकिन आप लोगों के लिए तीसरा, ठीक है। प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षण से आप क्या समझते हैं? प्रभावी लक्षण तथा अप्रभावी लक्षण से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो आइए बताते हैं, बहुत ईजी है, जब आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे तभी समझ पाएंगे। और इस टाइप के मैंने पढ़ा भी दिए हैं, ठीक है, प्रभावी तथा अप्रभावी लक्षण में अंतर भी पढ़ा दिया है। तो देखिए, एक लक्षण के दो कारकों में जो अपना प्रभाव प्रदर्शित करता है वह प्रभावी कहलाता है।
देखिए, आप लोगों ने एक संकर संकरण पढ़ा होगा, उसमें प्रभावी यानी कि आप लोग पहला नियम पढ़े होंगे, प्रभाविता का नियम। प्रभाविता के नियम में क्या होता है कि प्रभावी लक्षण जो होता है अपना प्रभाव प्रदर्शित करता है, जबकि दूसरा जो होता है वो अपना प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता है। तो जो अपना प्रभाव प्रदर्शित करता है वो प्रभावी होता है, और जो अपना प्रभाव प्रदर्शित नहीं करता है वो अप्रभावी होता है। अगर आप लोग नहीं देखे हो प्रभाविता का नियम तो आप लोग देख लेना मेंडल के तीनों नियम को, पृथक्करण का नियम, स्वतंत्र अभिवन का नियम, इन सभी को, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये तो आपका हुआ एक लक्षण के दो कारक में, जैसे लंबा बौना, ये दो कारक हो गए, में जो अपना प्रभाव प्रदर्शित करता है, अगर लंबा वाला प्रभाव प्रदर्शित करता है तो वो प्रभावी हो गया, जबकि दूसरा जो होते हैं हुए भी अपना प्रभाव जो मतलब उसी में होते हैं बट अपना प्रभाव प्रदर्शित नहीं कर पाते हैं, उसे अप्रभावी लक्षण कहते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया? तीन क्वेश्चन थे, तीनों समझ में आया। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। कितने थे? वन टू एंड थ्री, तीन क्वेश्चन, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा, ठीक है। आगे देखते हैं। तो दोस्तों अब हमारा अगला क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन कौन सा है, ठीक है, आप लोग देखिए ध्यान से। अगला क्वेश्चन देखिए, प्राकैरियोटिक कोशिका में डीएनए कहाँ पाया जाता है? कोशिका दो प्रकार की होती हैं, प्राकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका। तो जो प्राकैरियोटिक कोशिका है उसमें डीएनए कहाँ पाया जाता है, ठीक है। एक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डीएनए तथा आरएनए में अंतर, तो उसे भी देख लेना, पढ़ा दिया है। तो प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए कहाँ पाया जाता है, तो आप लोग देख सकते हैं, जो प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में जो डीएनए एक गुणसूत्र के रूप में कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। किसके रूप में? गुणसूत्र के रूप में, ठीक है। एक बार और देख लेते हैं, फिर आप लोग समझ जाएंगे। देखिए, प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए एक गुणसूत्र के रूप में कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। अगर आप लोगों से एक नंबर में पूछे तो कि प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए कहाँ पाया जाता है, तो आप लोग इतना ही लिख सकते हैं, कोशिका द्रव्य में, ठीक है। और अगर आप लोग दो नंबर में पूछे तो आप लोग लिख दीजिएगा प्राकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए एक गुणसूत्र के रूप में जो कोशिका द्रव्य में पाया जाता है, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन देखिए, किस अनुवांशिक लक्षण के जीन एक्स गुणसूत्र पर पाए जाते हैं? किन, जैसे ऐसा कौन सा अनुवांशिक लक्षण है जिसके जीन एक्स गुणसूत्र पर पाए जाते हैं, वाई गुणसूत्र पर नहीं, एक्स गुणसूत्र पर। तो आप लोगों को पता है, पता होगा क्योंकि इसे मैंने पढ़ाया है वर्णांधता, वर्णांधता को पढ़ा दिया है, दो नंबर में अक्सर पूछे जाते हैं। तो किस एक्स गुणसूत्र पर पाए जाते हैं? वर्णांधता जो है आपका, वो वर्णांधता अनुवांशिक लक्षण के जीन्स एक्स गुणसूत्र पर पाए जाते हैं, ठीक है। अगला, लिंग सहलनता से संबंधित किन्हीं दो बीमारियों के नाम लिखिए। तो आपका ये जो दो बीमारी है इसे आप लोग समझ लीजिए। नंबर एक हीमोफीलिया, जो हीमोफीलिया होता है वो एक बीमारी है और ये इसी के कारण होता है, ठीक है, इसकी संबंधित, इससे ही ये संबंधित है बीमारी, ठीक है, सहलग्नता, ठीक है। और दूसरा वर्णांधता, लिंग सहलग्न रोग है, ठीक है, इतना समझ में आया। कौन कौन? हीमोफीलिया तथा वर्णांधता। आगे देखते हैं, अब हमारा आता है अगला क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, ठीक है, सात क्वेश्चन। तो एक व्यक्ति हीमोफीलिया का रोगी है, हीमोफीलिया का, ठीक है, उसकी पत्नी में हीमोफीलिया का एक जीन है, जो उनकी पत्नी है उनमें हीमोफीलिया का एक जीन है, उस दंपति के बच्चों में रोग के ग्रसित होने की संभावना क्या है? तो दोस्तों वो जो है उस बच्चे की जो है, बच्चे में रोग ग्रसित होने की संभावना कितना है? केवल पचास परसेंट, क्योंकि पचास परसेंट जो होते हैं जीन जो होते हैं वो पत्नी, यानी कि आप समझिए यहाँ क्या लिखा है, एक व्यक्ति हीमोफीलिया का रोगी है, ठीक है, तो ये पचास परसेंट जो होगा उसके भी होगा जो बच्चा पैदा होगा, ठीक है, समझ में आया। बस आपके सात क्वेश्चन हो चुके हैं। तो I hope कि आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। अगर आप लोगों को समझ में आ गया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और ऐसे वीडियो अगर पाना है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, क्योंकि मैं आप लोगों को ऐसे वीडियो लगातार देता रहता हूँ। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।